आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर शाम के लिए जो परमेश्वर पिता ने हम सब के जीवनों में दी। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर की स्तुति के लिए एक भजन गाएं। यीशु नाम तो गाले, प्राणों में बसा ले, भव सागर तो तर जाएगा। यीशु नाम तो गाले, प्राणों में बसा ले, भव सागर तो तर जाएगा। धन्यवाद करते हैं। आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन को पढ़ें। भजन संहिता चार आठ में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, मैं शांति से लेट जाऊंगा और सो जाऊंगा, क्योंकि हे यहोवा केवल तू ही मुझको एकांत में निश्चिंत रहने देता है। आमेन। सच में हमारा परमेश्वर ही है जो कि हमें अच्छी नींद प्रदान करता है। परमेश्वर के शरण में आकर हम निश्चिंत रहते हैं, हम अच्छे से सो पाते हैं, क्योंकि परमेश्वर हमारे साथ है, वो हमें तसल्ली शांति प्रदान करता है। तो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे और जितने भी भाई बहन लोग हमें फ़ोन कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं, उन सब के लिए हम निरंतर प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु, इस सुंदर शाम के लिए प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। इस शाम में परमेश्वर पिता हर एक जन को आपकी उपस्थिति में लेकर आते हैं पिता। आप अपनी सुख समृद्धि आशीषों से भरें पिता प्रभु, शैतान की युक्तियों से बचाएं प्रभु। प्रभु इस वचन के अनुसार हर एक जन जो रात को सो नहीं पाते हैं पिता परमेश्वर, जो अपने जीवन की चिंताओं में पिता रहते हैं प्रभु जी, हम तुझसे प्रार्थना करते हैं प्रभु कि आप उन्हें मीठी और अच्छी नींद प्रदान करें प्रभु जी। जो दिन भर की चिंताओं में, अपने बच्चों के फ्यूचर की चिंताओं में, कर्जों की चिंताओं में, अपनी शादी ना होने की चिंता में और अपने परिवार के लोगों की चिंता में, अपने रिलेशनशिप की चिंता में प्रभु जो लोग इस कारण सो नहीं पाते हैं परमेश्वर तुझसे प्रार्थना है प्रभु, आप प्रभु जी उन्हें सहारा दीजिए, आप उनके संग में होइए प्रभु, ताकि परमेश्वर वो आपकी शरण में आके निश्चिंत होकर सो सके परमेश्वर पिता, क्योंकि नींद भी परमेश्वर पिता हमें आपकी ओर से मिलती है प्रभु जी। पिता परमेश्वर जो अपनी बीमारियों के लिए चिंतित हैं प्रभु, जिन्हें डर लगता है परमेश्वर पिता, जो अपने फ्यूचर की टेंशन में है, अपनी जॉब की टेंशन में है पिता परमेश्वर, और प्रभु गलत लतों की चिंता में है परमेश्वर पिता, हम प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए कि इन परिस्थितियों को, इन गलत बातों को उनके जीवन से दूर करें। जो बीमार है उन्हें चंगाई दीजिए परमेश्वर पिता। जिन्हें पिता परमेश्वर बहुत ज़्यादा पेन बॉडी में होता है परमेश्वर पिता, हम उन लोगों के लिए भी तुझसे दुआ करते हैं प्रभु जी कि आप उन्हें छू लीजिए और चंगा कीजिए परमेश्वर पिता। प्यारे खुदावंद, रात भर उन्हें अच्छे से सोने में मदद सहायता कीजिए परमेश्वर प्रभु। हर एक की चिंताओं को, हर एक की परेशानियों को उनकी विनती निवेदनों को पिता आपके हाथों में सौंपती हूँ कि आप एक एक की सुधि ले प्रभु, एक एक के मनोरथों को पूरा कीजिए परमेश्वर पिता, उनकी चिंताओं को दूर कीजिए जो उनके जीवन में प्रभु न जाने किस प्रकार की समस्याएं हैं प्रभु आप जानते हैं। हर एक की समस्याओं को दूर करके परमेश्वर पिता उन्हें मीठी और अच्छी नींद प्रदान करें। आज की रात में हर एक के साथ में होइए प्रभु, अपने सुरक्षा दायरे में लीजिए प्रभु जी। और धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारी प्रार्थना का उत्तर हाँ और आमीन में दिया। यीशु मसीह के सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।